नमस्कार, Boldsky में आप सभी का स्वागत है। आजकल लोगों का lifestyle इतना बिजी हो गया है कि वे अपने खान पान का भी ध्यान नहीं रखते हैं। डॉक्टर्स लोगों को रूटीन में कम से कम 8 ग्लास पानी के लिए कहते हैं, लेकिन बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके पास पानी पीने का भी समय नहीं होता है। फिर इसी का नतीजा बाद में सेहत को भुगतना पड़ता है। कम पानी से हमारी Kidney पर इसका असर पड़ता है। देखा जाए तो आजकल Kidney में पथरी की समस्या भी बहुत आम हो चुकी है। पथरी होने पर पेशाब करने में भी काफी दिक्कत होती है और कई बार तो इसकी असहनीय दर्द भी शुरू हो जाती है। इसका इलाज करने के लिए लोग ऑपरेशन भी करवाते हैं, लेकिन आज हम आपको Kidney Stone का एक ऐसा इलाज बताएंगे जिससे जड़ से पथरी खत्म हो जाएगी। सबसे पहले आप पथरी के लक्षण जान लें। पेट में लगातार दर्द होना, उल्टी होना, पेशाब में जलन होना, बार बार पेशाब में संक्रमण होना, पेशाब आना बंद हो जाना। तो चलिए अब हम आपको इसका इलाज बताते हैं कि आप पथरी का कैसे घर बैठे इलाज कर सकते हैं। इसके लिए आपको चाहिए कुल्थी दाल। कुल्थी दाल से आप पथरी को खत्म कर सकते हैं। 25 से 30 ग्राम तक कुल्थी की दाल लें। इसका सेवन करने से पहले आप इसे अच्छे से धो लें। अब आप इस दाल को रात भर पानी में भिगो कर रखें। अगले दिन सुबह दाल को पहले छान लें। अब इस पानी को निकालें। तो लीजिए, तैयार है आपका पानी। आप चाहें तो जो दाल है आप उसका सेवन बाकी दालों की तरह ही कर सकते हैं। कुल्थी की दाल Kidney Stone दूर करने में बहुत कारगर है। इसके पानी के सेवन से पथरी खुद ही धीरे धीरे गलने लगती है और फिर पेशाब के रूप में बाहर आ जाती है। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। इसी तरह की तमाम जानकारियों के लिए जुड़े रहें हमारे साथ।